तो बच्चों, सबसे पहले हम देखेंगे कि जो हमारे स्वर होते हैं, वो मैंने आपको बताया था कि व्यंजन जो होते हैं वो स्वर की सहायता से बोले जाते हैं। तो कोई भी जो हमारा व्यंजन होता है उसमें हमारा अ वो स्वर जुड़ा होता है, लेकिन जब बाकी स्वर जोड़े जाते हैं तो वो किस तरह जोड़े जाते हैं, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। जैसे आ जोड़ा जाता है किसी भी व्यंजन में तो उसके आगे ये एक मात्रा लग जाती है। जैसे क में आ जोड़ा तो बन गया का, ठीक है। क में ई की मात्रा जोड़ी तो बन गई की। क में बड़ी की मात्रा लगाई जो कि पीछे की साइड से लगती है तो वो हो गई की। देखो की की मात्रा आगे से और की की मात्रा पीछे से। क में जब छोटा उ लगाया तो बना कु। क में ऊ लगाया तो बना कू। क में री की मात्रा कैसे जोड़ी जाती है? री की मात्रा ऐसे नीचे से लगाई जाती है, क्री। क में ए के, क में आई कई, क पे ओ की मात्रा को, क पे औ की मात्रा कौ, क पे अंग की मात्रा कंग और क में अ की मात्रा कह। इस तरीके से हमारी सभी मात्राएं व्यंजनों पर लगने के बाद उनकी ध्वनि यानी कि आवाज़ को बदल देती हैं। जैसे क जो था हमारा वर्ण, उसको कैसे बदला? का, की, की, कु, कू, क्री, के, कै, को, कौ, कंग, का। हम ई की मात्रा लगाकर वर्णों को पढ़ते हैं। क पे ई लगी तो की, खी, गी, घी, ची, छी, जी, झी, टी, ठी, डी, ढी, ती, थी, दी, धी, नी, पी, फी, बी, भी, मी। पीछे पीछे बोलते जाएंगे। यी, री, ली, we, she, श्री, सी, ही, क्षी, त्रि, गी। ठीक है, किसी भी वर्ण के आगे जब हमने छोटी ई की मात्रा लगा दी तो उसकी आवाज़ में कैसे बदलाव आया वो हमने देखा। जैसे आप बताओ ये क्या था? थ, थ में ई लगा तो थी, म में ई, मी, ल में ई, ली, ग में ई, गी, त में ई, ती, प में ई, पी। वेरी गुड। अब हम कुछ और वर्ण पढ़ेंगे, इससे रिलेटेड शब्द पढ़ते हैं। अब हम गी, ला, स, गिलास, ब, छी, या, बछिया, टी, की, या, टिकिया, पी, न, पिन, रा, शी, राशि, ख, टी, या, खटिया, की, सा, न, किसान, क, वि, ता, कविता, हि, ल, हिल, बि, टी, या, बिटिया, नी, शा, न, निशान। ठीक है, ही, र, न, हिरण, आ, या, आया, दि, न, दिन, निकल, निकल, आया, आया, डी, बी, या, डिबिया, ला, टी, की, या, टिकिया, और ये क्या है? खा। वेरी गुड। कवि, कवि, कविता, कविता, लिख, लिख, पंडित, पंडित, हरि, हरि, का भजन, भजन, कर, कर, तिलक, तिलक, लगा, लगा। इस तरीके से हमें ई की मात्रा का उच्चारण करना होता है। ठीक है, हमने आ की मात्रा और ई दोनों मात्राएं सीख ली, जिसकी मदद से हमने ये सभी लाइनें आराम से पढ़ ली। आप बाकी के सभी वर्णों का भी उच्चारण करना सीखेंगे और सभी शब्दों को पढ़ना सीखेंगे।